दोस्तों, आज आपको बताएँगे कद्दू लगाने का विधि और कद्दू कैसे आप लगा सकते हैं, वो भी आप गमला में या कोई चीज़ बड़ा सा बोरी में, और इसे कैसे आप ग्रो करवा सकते हैं और मेरी तरह बड़ा कद्दू कैसे बना सकते हैं। अगर आप छत पे लगाना चाहते हैं तो इसके लिए कोई भी महीने आप बीज ले आइए, हाइब्रिड हो या देसी बीज, ऐसे तो ऑनलाइन मंगवाइएगा, दस बीस रुपये का बीज लीजिएगा, उसी में आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। और दस रुपये का बीज लीजिएगा तो दस प्लांट होगा, हाइब्रिड अगर लीजिएगा तो पाँच भी अगर तैयार हो गया तो पाँच प्लांट से आप ऑर्गेनिक कद्दू कैसे उगा सकते हैं। और ऑर्गेनिक कद्दू उगाना बहुत आसान है। ऐसे आप कोई भी नर्सरी से या कहीं से आप ऑनलाइन या जहाँ से आपको मन करे वहाँ से आप ऑर्गेनिक बीज ले आइए। ऑर्गेनिक नहीं हो तो हाइब्रिड भी ले आ सकते हैं मेरी तरह। और एक आप कोई भी तरह का चौबीस घंटे फूलने के लिए उसे छोड़ दे, कोई भी बीज हो, मैं तो ऐसे ही इस पर रख देता हूँ फूलने के बाद। और ये देखिए मेरा एक नैपकिन वाला है और इसी पे सारा बीज रख दूँगा। अगर कागज़ पे भी रखिएगा या राख में भी रखिएगा तो ये अंकुरन इतना फास्ट होता है जो आप समझ सकते हैं। जो मैं जैसे ही इस पे रखूँगा उसके बाद अंकुरन इसमें फास्ट इतना जल्दी आएगा। चौबीस घंटे फूलने के बाद इसमें एक दिन के लिए रख दूँगा और एक दिन इस पे रखूँगा, सारा बीज रख दूँगा, दस का दस बीज। अगर मैं चाहूँ तो दस का दस, उस समय तो बारिश का मौसम या गर्मी का मौसम में नहीं अंकुरन होता है, लेकिन अभी का मौसम में अगर ऐसे करके रख दीजिएगा तो आराम से अंकुरन हो जाएगा, क्योंकि ठंड का महीना है और ठंड में कोई भी कद्दू होता है सो ठंड में के महीने में हो जाता है। और ये कद्दू आप बोरी या कहीं लगाइएगा, गमला में लगाइएगा तो आपको वही एक हिसाब से लीजिए तो पचपनवा दिन ये फ्लावर फ्रूट में आ जाता है, ऐसा ही होते रहता है। देखिए इस पे पानी थोड़ा भिजा दीजिए और अच्छी तरह से भिजा दीजिए। मैं जैसे बोतल से पानी दे रहा हूँ, अगर आपके पास इसे पहले चौबीस घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ दीजिएगा, उसके बाद ऐसा काम कीजिएगा। और छत पे अगर लगा रहे हैं या कोई चीज़ पे लगा रहे हैं तो इसके लिए आपको जो ऊपर में कोई शेड देने की आवश्यकता होगी, बाँस का बल्ली बना के लगा दें या कोई ऐसा भी घर हो, या पहले तो सभी लोग अपने घर पे लगा देते थे क्योंकि उस, उस समय होता था घास फूस का घर और उसी पे लगा देते थे और उस पे बहुत अच्छा फलता है क्योंकि उसे नीचे से ठंड ठंड मिलता है और ऊपर से ऐसे तो आप आप लगा सकते हैं, कोई भी छत पे लगाइएगा तो वहाँ गर्मी आते रहता है नीचे ऊपर दोनों से। अभी ठंड का महीना कोई गर्मी नहीं इसे काम देगा और ये इतना अच्छा फलेगा। और इसमें दवा की बात करें ज़्यादा से ज़्यादा फलाने के लिए तो दवा भी मैं बताऊंगा, जो दवा का आप स्प्रे कीजिएगा तो आपका बहुत ज़्यादा फलेगा। और इसे अंदर बंद कर दें और इसे कोई भी रस्सी या कोई चीज़ के सहारे बांध दीजिए, जिससे ये होगा ये प्लांट मतलब अंदर स्प्राउट करना स्टार्ट कर दे।
अगर स्प्राउट आपका होना स्टार्ट हो जाएगा तो आप समझ सकते हैं, अगर नहीं भी होगा तो वो भी 24 घंटे के बाद इसे निकाल लिया जाता है, क्योंकि जैसे ही स्प्राउट नहीं भी होता है तो वो ऊपर का मुंह फूट जाता है और जिसके कारण आप गमला या कोई चीज़ में आप आराम से लगा सकते हैं। मैं गमला में लगाने के लिए पहले पचहत्तर परसेंट मिट्टी और पच्चीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट की आवश्यकता होता है और इसे ऐसे अंधेरा में रख दें और पचहत्तर पच्चीस का वो रेशियो जब दे दीजिएगा तो उसमें एक मुट्ठी आपको सरसों की खली दे दीजिएगा और एक मुट्ठी आपको नीम का खली, एक मुट्ठी सीवीड दे सकते हैं और भी तरह का जो ऑर्गेनिक खाद आता है वही दीजिएगा। मैं ऑर्गेनिक इसलिए प्रमोट करता हूँ जो इस ऑर्गेनिक से ये होता है, अगर नीम तेल का स्प्रे आता है तो वो भी स्प्रे कर सकते हैं। इसे खोलने अगर खुले नहीं तो मुझे वीडियो बनाने में दिक्कत है, नहीं तो हम खोल के बता देते हैं। और इसे अंदर से आराम से निकाल लीजिए, जिससे ये आराम से निकल जाएगा। ऐसे रखने में ठंड या हो या गर्मी हो, सभी दिन में आराम से ये स्प्राउट कर जाता है। कोई भी बीज मैं ऐसे ही अंकुरा देता हूँ, मतलब अंकुरन जब आ जाए, थोड़ा भी फूट जाए तो उससे ये होता है एक एक प्लांट बन जाता है। अगर आप सौ में मतलब एक तरह से समझिए सौ का सौ एकदम काम कर जाता है, नहीं तो ऐसे बहुत दिक्कत हो जाता है। सौ परसेंट अगर आपका जर्मिनेशन आ जाए तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ऐसे तो उससे पहले अगर कोई भी बीज हो और वो सौ परसेंट नहीं जर्मिनेशन होता है तो बहुत दिक्कत भी होता है। अगर आप दस किने और दस में से दस अगर जर्मिनेशन आ गया तो आपके लिए फ़ायदेमंद है। देखिए ये लोग काला हो गया है और इसमें स्प्राउट थोड़ा थोड़ा मुझे बुझा रहा है, जिससे ये होगा। और जितना है सारा बीज एकदम मस्त है। इससे पहले मैं फुला मतलब पानी में डाल दिया था अंकुरन के लिए, उसके बाद अंकुरन इसमें करवा दिया हूँ, जिससे ये होगा जो सारा का सारा। और ये एक मतलब डब्बा ले लिया हूँ छोटा सा, जिसमें मिट्टी और वर्मी कंपोस्ट का रेशियो है पचहत्तर पच्चीस का, दोनों मिला के उसके बाद इसे रख दिया हूँ। और इसमें स्प्राउट आएगा, ऊपर से मिट्टी का लेयर थोड़ा या वर्मी कंपोस्ट का डाल देता हूँ और छोड़ देता हूँ। इससे जो होता है ये प्लांट आराम से ये इतना बड़ा हो गया है। ये आपको 20 या 25 दिन का होगा प्लांट, क्योंकि ये इसमें थोड़ा कम ग्रोथ आया है। और ऐसे तो आप कोकोपीट और मिट्टी में भी ग्रोथ करवा सकते हैं, आपके पास जैसा भी हो वैसे कर सकते हैं। और सब बीज तो अंकुरन में नहीं आया है, क्योंकि और सब बीज का ये हो गया, ऊपर से पानी जो नहीं दिया हूँ, दस बीज था, बारह बीज था, वो दो तीन बीज और भी रख दिया हूँ ऊपर से, और वो सूख गया ऊपर से, बाद में ला के रखा हूँ जो इससे अंकुरन आता है कि नहीं। और ये देखिए ये दो ज़मीन पे लगा दिया हूँ और, और सब उसी में रखा था, जो ज़मीन पे वाला अलग रहेगा और इसमें अलग रहेगा। और ये देखिए मेरा एक बोरी में जो लगाया हूँ इसे देखिए, और ये अपना ग्रोथ मार रहा है। ग्रोथ मारते मारते आराम से इसमें वर्मी कंपोस्ट का मात्रा बहुत ज़्यादा डाल दिया था, जिससे ये सूखे उखे नहीं और ये ठीक रहे, सबसे अच्छा रहे। और इसमें स्प्रे की बात करें तो मैं मीरा कुलान और रोगर का करता हूँ, जिसे हर्बी कुलान कहा जाता है। मतलब मीरा कुलान एक कंपनी था जिसे बंद या कुछ हो गया था, और रोगर के लिए कोई भी मतलब कीड़ा मकोड़ा मरने वाला लगा देता हूँ। आप ऑर्गेनिक मैं इसलिए ये कर किया हूँ, जो एक कीड़ा जो था वो मुझे नीम ख मतलब नीम के तेल पे भी नहीं भाग रहा था और नीम का तेल ख़त्म हो गया था, तो इसके लिए हम जल्द से इसी का उपयोग कर दिया हूँ, जिससे ये होगा। हर्बिकुलान थोड़ा ही मात्रा में मैं किया हूँ, एक दो बूंद दो लीटर पानी में कर दिया हूँ, जिससे ये होगा पूरा एकदम अच्छी तरह से स्प्रे बन जाए और स्प्रे मारने के लिए भी ठीक रहे। और देखिए ये स्प्रे करने के लिए आराम से इसका पूरा मतलब करके और स्प्रे कर दूँगा, जिससे ये होगा पूरा प्लांट में ये एकदम इसमें थोड़ा थोड़ा मतलब जो भी नहीं निकला होगा या निकलने वाला होगा, कीड़ा उड़ा जो होगा, फूल पत्ती खाया होगा, वो सब एकदम अच्छा हो जाए और हरा भरा हो जाए। मेरे पास बैगन जो प्लांट एक वीडियो जो पहले बनाया था उस पर भी कीड़ा बहुत ज़्यादा लग गया था और ये देख सकते हैं कितना बड़ा ये प्लांट हो गया था और ये इस पर पूरा में मारने के लिए कितना अच्छा इसे देखिए ये सब आराम से हो रहा है। ऊपर में चार पांच फल है जो कि छोटा छोटा है और छोटा से बड़ा करने के लिए तो कुछ ना कुछ करना ही होगा और ये पूरा अच्छा देगा। अगर एक महीने बाद मैं जब वीडियो बनाऊंगा तो आप देख सकते हैं जो ये कितना बड़ा हो जाएगा और इसमें बहुत सारा कद्दू आ जाएगा। एक और एक जगह और प्लांट है, ये मतलब बोरी वाला है, एक जगह ज़मीन पे वाला जो प्लांट दिखाया था छोटा वाला वो अलग है। ऐसे आपको लगाना है तो दस रुपये में प्लांट ही खरीद के ले आ सकते हैं, जो स्प्राउट हुआ रहता है, मतलब आपको वो प्लांट थोड़ा बड़ा रहता है, बीस पच्चीस दिन का, उतना दिन आपको बच जाएगा। और एक बोरी ले ले सीमेंट का बोरी, उसमें आराम से लगा लीजिए और ये प्लांट ग्रो कर लीजिए आराम से आपके दो तीन आदमी के लिए खाने।